नमस्कार, जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार अड्डा 24/7 पर। पढ़ने पढ़ाने की प्यारी सी महफिल में लाडलो एक बार पुनः मिल रहे हैं अब तक की सबसे जोरदार, सबसे धमाकेदार, सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, जिसमें कि मेरे दोस्तों आज आप सभी के लिए मैं verb के साथ जो हाजिर हुआ हूं। और verb आप सभी जानते हैं कि english में अगर सेंटेंस बन रहा है तो verb के बिना सेंटेंस बन नहीं सकता, और आज वही verb आपके सामने मैं डिस्कस करने के लिए दोस्तों हाजिर हूं। तो चले मेरे दोस्तों, बड़ा शानदार सा आज का सेशन होने वाला है। एक बार आप सभी जो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, अपने हर एक मित्र तक जो इस वीडियो को पहुंचा दीजिए, जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक जो कनेक्ट हो सके और हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की जो मदद भी कर सके। तो चले मेरे प्यारे दोस्तों, क्लास की शुरुआत करते हैं। जो आज की पूरी पूरी बात हमारी होगी वो verb पे होगी। verb आप सभी जानते हो कि बिना verb के सेंटेंस का बन पाना असंभव है, क्योंकि सेंटेंस तो चलता ही verb के सहारे है और verb से ही पूरी english में मानता हूं जो चलती है। तो इसलिए मेरे प्यारे बच्चों, बहुत प्यारा सेशन होगा, बहुत रोचक जानकारियां आप सभी को दूंगा और बिल्कुल जीरो से आपके सामने जो आज मैं बातें करूंगा और जीरो से टॉप लेवल की बातें करूंगा। जो हमारा एक चैप्टर होता है सब्जेक्ट verb एग्रीमेंट, कहीं ना कहीं उस चैप्टर को टच करते हुए निकलूंगा। शुरुआत verb से होगी, लेकिन चैप्टर जो हमारा सब्जेक्ट verb एग्रीमेंट, जिसको हम सिंटेक्स बोलते हैं, उसको भी जो आज पूरा का पूरा आपका लगभग तैयार करवा दूंगा। पूरा चैप्टर ऑलमोस्ट आपको जो रिवाइज करा दूंगा और एकदम जीरो से जो जीरो लेवल हो सकता है वहां से मेरे लाडलो आज मैं शुरुआत करने वाला हूं। तो मेरे भाई एक लाइक और इस वीडियो को शेयर करना तो बनता है, ठीक है मेरे दोस्तों। प्लस ध्यान रखें कि अपना जो चैनल है एसएससी ssc adda 247, इस पर रेगुलर मेरे दोस्त मेरी वीडियो पोस्ट हो रही है, पर डे वीडियो पोस्ट हो रही है। सिंगल डे मैं अपनी जो एब्सेंस अभी तक नहीं होने दिया हूँ। हालांकि कोई टाइम फिक्स नहीं है, लेकिन शाम को पाँच बजे से पहले पहले मैं पर डे वीडियो पोस्ट कर देता हूँ। तो दोस्तों अगर आपको भी अपनी english शानदार करनी है, भले ही आप बिगनर हैं, भले ही आप जो है रिपीटर है, आप दोनों के लिए वीडियो जो हेल्पफुल होगी, क्योंकि बिगिनर को बिल्कुल जीरो से सिखाता हूं और रिपीटर के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेकर के आता हूं। तो मैं हर तरह के बच्चे के लिए काम कर रहा हूं। पार्टिकुलर किसी वैकेंसी को टारगेट मैंने अभी नहीं किया है। हालांकि मेरा SSC MTS के लिए जो अपकमिंग SSC MTS की वैकेंसी है उसके लिए बैच लॉन्च हो चुका है। सीपीओ के लिए भी मैंने आपके लिए वीडियो पोस्ट की है। सीपीओ का बैचेस भी आपके लिए मैं अपना पर्सनल जरूर लेकर के आऊंगा, जिसमें कि आपको मैं बराबर एक जोरदार कंटेंट के साथ क्वालिटी मेंटेन करते हुए आपको जो english सिखाऊं और इस तरह की english सिखाऊं कि दोबारा जीवन में आपको किसी टीचर की आवश्यकता ना पड़े कॉम्पिटिटिव english के लिए, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए आज की शुरुआत करते हैं। बहुत प्यारा सेशन है आज का, वास्तव में मैं दिल से बोल रहा हूं मेरे भाई। आज का सेशन अगर आपने पूरा ले लिया तो गारंटी देता हूं आप किसी भी एग्जाम में चले जाना, दुनिया का जिस एग्जाम में आपकी english आती हो, कॉम्पिटिटिव english आती हो, आपको जो है यहां से क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। और आज जो आप मुझे एक घंटा सवा घंटा देने वाले हैं वो घंटा आपके लिए बहुत ज्यादा लाइफ चेंजिंग की तरह काम करने वाला है, क्योंकि कंटेंट ही मेरे भाई ऐसा लेकर के आया हूं।
ठीक है मेरे दोस्तों, वीडियो पूरा देखना, क्योंकि अगर आप भी अपनी english को शानदार बनाना चाहते हो तो दोस्तों कंसेप्ट की क्लियरिटी बहुत जरूरी है। आपको बिल्कुल जीरो से जो चीजें होती है ना, बेसिक्स होती है, उन पे काम करने की बहुत ज्यादा आवश्यकता है। तो आज वही सारी सारी बातें आपके सामने करूंगा, बहुत मजेदार सेशन होगा। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, पहली बात थोड़ी सी कुछ बातें आपसे कर लेता हूं। एक छोटी सी बात लाड लो क्लियर रखना, दुनिया के जितने भी हमारे सेंटेंस बनेंगे, दुनिया के जितने भी हमारे सेंटेंस बनेंगे वो तीन चीजों से मिलके बनते हैं। आप भी जानते हैं कि जिसमें सबसे मेन होता है हमारा सब्जेक्ट, फिर हमारी आती है बेटा verb, और फिर हमारा आ जाता है ऑब्जेक्ट। ठीक है जी। अब आप एक छोटी सी बात क्लियर करो, इसको बिल्कुल परिवार की तरह मान लीजिए। इसको ऐसे मान लो मेरे भाई कि जैसे कि ये एक परिवार है। परिवार क्या है मेरे भाई? सेंटेंस। सेंटेंस क्या है? एक फैमिली, यानी कि परिवार। ठीक है जी। अगर बेटा जी ये फैमिली है तो इस फैमिली में जो ये सब्जेक्ट है इसको आप मान के चलो कि ये परिवार का मुखिया है, जिसको हम बोलते हैं हस्बैंड। और बेटा जी जो ये verb है ये इस हस्बैंड के लिए वाइफ है, यानी कि एक तरीके से देखी जाए तो मेन जो होम मेकर है वो verb है। और बेटा जो ये ऑब्जेक्ट है ये इस परिवार के लिए एक तीन साल का बच्चा है, थ्री इयर्स ओल्ड बेबी कह दो या फिर बेटा इसको चाइल्ड कह दो। ठीक है लाडलो, ऐसे मान लो ये कोई नया नया परिवार बना है मेरे भाई, जिस परिवार के अंदर हस्बैंड है, verb है और इनका तीन साल का एक बच्चा है। अब ये परिवार कैसे काम करेगा, कैसे ग्रो करेगा, कैसे समाज में एक वैल्यू पाएगा, कैसे अपने बच्चे के लिए एक बहुत बढ़िया लेवल पर जो है संस्कार प्लस एक अच्छा वातावरण दे पाएगा, ये सारी सारी बातें डिपेंड करती है मेरे दोस्तों इस सब्जेक्ट और verb के आपसी आपसी रिलेशंस पे। अगर इन दोनों के रिलेशंस जबरदस्त हुए तो गारंटी देता हूं मेरे भाई इस बच्चे की परवरिश बहुत अच्छी होगी और इस बच्चे को अच्छे संस्कार मिलेंगे और ये बच्चा भी आगे चल के अच्छा बच्चा बनेगा। तो सारी चीजें बेटा जी डिपेंड किस पे है? इन दोनों पर। इन दोनों पर कैसे है कि यदि हस्बैंड और वाइफ एक आ, मतलब हस्बैंड और वाइफ एक दूसरे को बेहद प्यार कर रहे हैं, बेहद एक दूसरे का ध्यान रख रहे हैं, तो समझ लो कि परिवार अच्छा चल रहा है। और किसी वजह से अगर इन दोनों के बीच में ही कुछ ना कुछ खटपट हो गई या फिर मामला उन्नीस बीस का चल रहा है, गड़बड़ हो रही है कुछ ना कुछ, तो भाई फिर इसका तो बेचारे का कोई होने का औचित्य ही नहीं है। ठीक है लाडलो, खैर हम अपने काम की बात करते हैं। बेटा जितने भी सेंटेंस बनते हैं उन सेंटेंस के अंदर जो सारी बातें होती है वो सब्जेक्ट और verb की होती है। ऑब्जेक्ट का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ऑब्जेक्ट तो तीन साल का बच्चा है, अगर ये है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि काम तो कुछ कर नहीं सकता। हाँ, डिस्टर्ब जरूर कर सकता है इन दोनों को। ठीक है भाई, तो इस तरीके की चीजें चलती है। तो लाडलो इन दोनों के बीच की बात क्या होती है कि प्यारे बच्चों जैसा आपका सब्जेक्ट है वैसी उसे verb दे दो। यानी कि अगर सेंटेंस का जो सब्जेक्ट है बेटा मेरे वो आपका सिंगुलर है तो इसके साथ में जो आने वाली verb होनी चाहिए वो भी आपकी कैसी होनी चाहिए? सिंगुलर। verb भी आपकी कैसी होनी चाहिए? सिंगुलर। और मेरे प्यारे बच्चों अगर आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट ही मान के चलिए प्लूरल है तो आपके इसके साथ में आने वाली जो verb होनी चाहिए वो भी कैसी हो जानी चाहिए मेरे भाई, प्लूरल हो जानी चाहिए। आपकी verb भी कैसी होनी चाहिए मेरे दोस्त, आपकी प्लूरल जो verb हो जानी चाहिए। पहली बात, सबसे मेन बात, जिसको ये बात क्लियर है समझ लो उसको लगभग जो है आपका ये चैप्टर क्लियर हो गया। क्लियर कैसे हो गया मेरे दोस्त, क्योंकि सारी की सारी बातें ही हमारी इन पे चलने वाली है और यही चीज़ आपको क्लियर है, तो फिर तो कोई इश्यू ऐसा एक परसेंट भी आपको होने वाला है नहीं। चलिए और थोड़ा सा आगे बढ़ता हूँ भाई, थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूँ। अगली बात बेटा कैसे होंगी तो देखिए, थोड़ा सा एक सेकंड का समय ले लूंगा मैं आपका। चलिए जी, पहली बात तो आपको क्लियर हो गई कि सर सब्जेक्ट और verb की जो कहानी है वो तो हमें समझ में आ गई कि जैसा सब्जेक्ट वैसी verb, यानी subject singular, verb singular, verb singular, subject भी कैसा होना चाहिए यानी कि सिंगुलर। हालांकि सब्जेक्ट से verb है, ऐसा ना हो verb को देखते हो सब्जेक्ट बदल रहे हो, नहीं मेरे दोस्त, उल्टी गंगा नहीं बहानी है, सब्जेक्ट को देखते हुए आप जो verb का डिसीजन लोगे, ठीक है जी। चलिए ये बात आपको बिल्कुल क्लियर हुई, बढ़िया से क्लियर हुई। बेटा एक सब्जेक्ट की तो बात मैंने नाउन की पूरी वीडियो डाल रखी है, verb की एक छोटी सी बात कहना चाहता हूँ। verb बेटा दो तरह की होती है, हेल्पिंग verb और बेटा आपकी मेन verb, ठीक है, हेल्पिंग verb और आपकी बेटा मेन verb. ध्यान रखना अगर हेल्पिंग verb नहीं है तो मेन verb को सिंगुलर प्लूरल बना सकते हैं, अगर हेल्पिंग verb है तो बेटा मेन verb को आप टच नहीं करोगे, ठीक है। अगर हेल्पिंग verb है तो बेटा हेल्पिंग verb भी आपकी एक तरीके से दो प्रकार की हो गई, सिंगुलर या फिर प्लूरल। अब ये सिंगुलर प्लूरल कैसी होगी बेटा, आपकी जो इज है, आपका जो बेटा वाज है, आपका जो हैज है, ये तो लाडले हो गई सिंगुलर, और आपका जो लाडले आर है, आपकी जो वर है और आपका लिए जो बेटा हैव है, ये हो गए मेरे प्यारे बच्चों आपकी तीनों के तीनों प्लूरल। धन्यवाद बेटा, इस छोटी सी बात को क्लियर रखना, इज, हैज और वाज ये तीनों बेटा सिंगुलर हेल्पिंग verb होती हैं, और आपके बेटा आर, वर और हैव ये तीनों मेरे लाडले आपकी प्लूरल हेल्पिंग verb होती हैं। इसके साथ ही साथ थोड़ा सा और एक चीजें समझना बेटा, अगर हेल्पिंग verb आपकी है ही नहीं, मान लेते हैं सेंटेंस बिना हेल्पिंग verb का आ गया, डायरेक्ट मेन verb आई है, तो बेटा मेरे मेन verb की कहानी क्या होती है कि अगर मेन verb में आप एस या ई एस लगाते हो तो मेन verb आपकी हो जाती है लाडलो सिंगुलर। कैसी हो जाती है मेरे भाई, सिंगुलर। कैसी हो जाती है मेरे प्यारे बच्चों, सिंगुलर। ध्यान रखना मेन verb में कभी भी अगर आपने एस या ई एस लगाया तो मेन verb बेटा मेरे कैसी हो जाएगी आपकी, सिंगुलर हो जाएगी। कैसी हो जाएगी मेरे भाई, सिंगुलर हो जाएगी। ये छोटी सी बात क्लियर रखो, ठीक है जी। चलो अब क्वेश्चंस पे आना शुरू करता हूं। इतनी सी बात से आपको क्वेश्चन समझ में आने शुरू हो जाएंगे। अब देखो बेटा, क्वेश्चंस फॉर verb क्लियरिटी, आज की जो पूरी पूरी बातें होने जा रही है verb पे होने वाली है, तो इसलिए मैं जो क्वेश्चंस लेकर के आया हूं वो मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं लाया आज। आज मैं क्वेश्चंस आपके लिए प्रैक्टिस क्वेश्चन लेकर के आया, जिससे कि मैं आपकी ज्यादा ज्यादा प्रैक्टिस करा के verb की क्लियरिटी दूं आपको, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इससे नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आऊंगा, इससे जो जस्ट नेक्स्ट सेशन होगा उसमें प्रीवियस ईयर लाऊंगा विद डेट, और मेंस तक के क्वेश्चन लेकर के आऊंगा, और 2022 तक इवन इफ 2023 के भी अगर क्वेश्चन मुझे मिले तो वो लेकर के आऊंगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो पहले क्लियरिटी आज सीखते हैं, कल हम प्रैक्टिस करेंगे। देखिए भाई, पहला क्वेश्चन कह रहा है बेटा, Seema and her brother is या फिर आर एट स्कूल। बेटा मेरे यहां से कहानी शुरू हो गई हमारी।
देखो भाई, सीमा और उसका भाई, उसके भाई भी बहुत सारे हैं, वो कहां पर है भाई? स्कूल में। बेटा मेरे यहाँ पे क्या हो रहा है? एंड के साथ आपके दो सब्जेक्ट जुड़ रहे हैं। एंड का मतलब क्या होता है बेटा? और होता है। एंड का मतलब क्या होता है बेटा? और होता है। यानी सीमा और उसके भाई जो हैं वो स्कूल में, यानी कि बेटा सीमा भी स्कूल में और उसके भाई भी स्कूल में। तो आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट पूरा का पूरा क्या बन गया? Seema and her brother, Seema and her brother. बात किस किस की हो रही है? एक तो सीमा की हो रही है, एक उसके भाइयों की हो रही है। यानी हमारे लिए बेटा कितने लोगों की बात हुई? दो लोगों की बात हुई। जब बेटा मेरे दो लोगों की बात हुई तो आपके ये दो लोग कैसा सब्जेक्ट बन गए? प्लूरल सब्जेक्ट बन गए। बेटा सब्जेक्ट कैसा हो गया भाई? प्लूरल हो गया। अगर एक इंसान की बात करते तो सिंगुलर हो जाता, लेकिन बात कितने कर रहे हो? दो। इवन if यहां तो दो से ज्यादा की बात हो रही है क्योंकि उसके भाई हैं, एक भाई नहीं उसके बहुत सारे भाइयों की बात हो रही है। तो बेटा मेरे जैसे ही सब्जेक्ट प्लूरल हुआ तो आपकी verb भी कैसी आएगी? प्लूरल verb. और बेटा प्लूरल verb आपकी क्या हो गई यहाँ पे? आर। क्या आ गया बेटा मेरे? आर आ गया। डन है बात, समझ में आई चीजें नहीं आई? अब एक यहां से बेटा चीजें समझो आप। बात क्या होती है लाडलो कि यदि आपके कोई भी दो सब्जेक्ट एंड के साथ जुड़ते हैं, लाडलो फिर से ध्यान से सुनना, बात बड़ी काम की बोल रहा हूं मेरे भाई, अगर आपके कोई भी दो सब्जेक्ट एंड के साथ जुड़ जाते हैं तो आप ध्यान रखना सेंटेंस का सब्जेक्ट प्लूरल हो गया, और ऐसी स्थिति में जो आपकी verb आएगी लाडलो वो भी कैसी आएगी भाई? प्लूरल आएगी। verb भी आपकी बेटा कैसी आएगी? प्लूरल verb आएगी। कब आएगी? जब आपके कोई भी दो सब्जेक्ट एंड के साथ जुड़ेंगे तब आएगी। ठीक है, इसमें कहानियां भी हैं, एक्सेप्शंस भी हैं, आगे चल के एक्सेप्शंस मिलेंगी, फिर बताऊंगा कि एंड के साथ जुड़ने के बावजूद भी आपकी verb जो सिंगुलर आ सकती है, कैसे आएगी वो आगे बताऊंगा। फिलहाल के लिए आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। आगे बढ़ा भाई, आइदर माय मदर और my father, या तो मेरी मम्मी जी यानी मेरी माता जी या फिर मेरे पिताजी जो है वो आ रहे हैं मीटिंग के लिए। किसके लिए मेरे भाई? मीटिंग के लिए। अब बेटा एक बात, या तो मम्मी जी या पापा जी, यानी कि मेरे प्यारे बच्चों इन दोनों में से आ कितना रहे? कोई एक। आ कितना रहे बेटा? कोई एक। जब वो एक आ रहा है तो बात तो असली उस एक की हो रही है भाई, वो एक आ रहा है तो वो सिंगुलर हुआ, तो बेटा verb भी कैसी आएगी आपकी? सिंगुलर आएगी लाड। अब सिंगुलर आएगी, आपके मन में प्रश्न उठेगा सर माता जी को प्रीफर करें या फिर फादर को प्रीफर करें? तो मेरे लाडलो इसकी भी कहानी है। कहानी क्या है मेरे भाई, अगर सेंटेंस के अंदर आपको कोई भी दो सब्जेक्ट बेटा और नोर या फिर मेरे प्यारे बच्चों आपको आइदर और या फिर मेरे दोस्त आपको नाइदर नोर, नाइदर नोर का मतलब होता है बेटा ना तो ना, या फिर मेरे दोस्त आपको नॉट ओनली बट ऑल्सो के साथ में, नॉट ओनली बट ऑल्सो के साथ में मेरे दोस्त आपको कोई भी दो सब्जेक्ट जुड़े हुए मिल गए। क्या मिल गए मेरे भाई? कोई भी दो सब्जेक्ट जुड़े हुए आपको मिल गए। कहानी को तरीके से समझने का प्रयास कीजिएगा। क्या कि अगर आपके कोई भी दो सब्जेक्ट बेटा और से, नोर से, आइदर और से, नाइदर नोर से, नॉट ओनली बट आल्सो के साथ जुड़ते हैं मेरे लाडलो, तो ऐसी स्थिति में जो सेंटेंस के अंदर आपकी आने वाली verb होगी, क्या मेरे भाई सेंटेंस के अंदर जो बेटा आने वाली verb होगी ना, वो हमेशा आएगी मेरे लाडलो according to the nearest subject, according to the nearest subject. Nearest subject का मतलब क्या है मेरे भाई, कि जो सब्जेक्ट verb के ज्यादा पास में होगा ना उसके हिसाब से verb आ जाएगी। यानी कि बेटा अगर verb के पास वाला सिंगुलर हुआ तो आपकी verb भी सिंगुलर, और पास वाला ही प्लूरल हुआ तो भाई verb भी आपकी प्लूरल। क्या मेरे भाई verb भी आपकी हो गई प्लूरल। फिर से सुन लो, काम की बात बोल रहा हूं बेटा, ध्यान से सुनो। अगर कोई भी दो सब्जेक्ट आपके or, nor, either or, neither nor, not only but also के साथ में जुड़े तो सेंटेंस के अंदर जो मेरे लाडलो आपकी आने वाली verb होगी वो हमेशा आएगी according to the nearest subject. Nearest यानी कि जो verb के ज्यादा पास हुआ, पास वाला सिंगुलर है verb भी सिंगुलर है, पास वाला प्लूरल है verb भी आपकी प्लूरल है। कोई दिक्कत आई क्या? एक परसेंट ही नहीं आई। चलो जी अब क्वेश्चन का आंसर दे दो बेटा मेरे। आप बोलोगे सर ये मेरी verb है और इस verb के पास में कौन है भैया? पापा। verb के पास में कौन है बेटा? पापा जी। जब बेटा मेरे पापा हैं तो पापा तो सिंगुलर है, तो बेटा verb भी कैसे आएगी? सिंगुलर। तो आपका क्या आ जाएगा? इज आ जाएगा। <clears throat> क्या आएगा मेरे भाई? आपका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा लाडलो इज। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? Is. Next, the dog और the cat, बेटा जुड़े किससे? और से। आप भी जानते हो और वाले केस में नियरेस्ट, नियरेस्ट क्या है बेटा? कैट्स, बिल्लियां, प्लूरल है बेटा, प्लूरल है तो verb भी क्या आएगी लाडलो? प्लूरल। क्या आ गया लाडले? आर आ गया। क्या आ गया मेरे दोस्त? आर आ गया। मजा आ रहा है ना तो मुस्कुरा दो। अगर आपको वास्तव में मजा आ रहा है, चीजें समझ में आ रही हैं तो बेटा मुस्कुरा दो। अब देखो जो बेसिक वाला पॉइंट है वो भी लेके चल रहा हूं और धीरे धीरे आगे बढ़ूंगा, स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चंस अच्छे भी लेकर के आऊंगा। चलो मेरे दोस्त, हाँ भाई क्वेश्चन नंबर आ गया बेटा चार। Either my shoes और my coat is the are always on the floor. बेटा आइदर आया, लाडलो ध्यान से देखना भाई, आइदर के साथ क्या है आपका? और आया, दो सब्जेक्ट जुड़े, आपको पता है भाई आइदर और के केस में verb आती है नियरेस्ट के अनुसार। नियरेस्ट क्या तुम्हारा? कोट, तुम्हारा कोट। बेटा कोट क्या है? सिंगुलर। जब बेटा सिंगुलर है तो verb भी क्या आएगी? सिंगुलर आएगी। verb भी क्या आएगी मेरे प्यारे बच्चों? आपकी सिंगुलर verb आएगी। भाई कहानी तो कहानी के हिसाब से चलेगी ना भाई, कहानी तो कहानी के हिसाब से चलेगी ना बेटा। नेक्स्ट, सुमन और विमल, बेटा दोनों हैं भाई एंड के साथ जुड़ रहे हैं। जब दोनों एंड के साथ जुड़े तो बात दोनों की हुई, दोनों की बात हुई तो बेटा verb आएगी प्लूरल। अब डज, डज में क्या लग रहा है बेटा? ई एस। आपको पता है मेन verb में अगर एस या एस लगाया वो हो जाएगी सिंगुलर, तो बेटा ये तो हो गया तुम्हारा सिंगुलर। आपको दो सब्जेक्ट मिल गए यानी verb चाहिए प्लूरल, तो बेटा आप लाओगे डोंट। क्या लेकर क्या आओगे मेरे प्यारे बच्चों? आप लेकर क्या जाओगे? डोंट। क्या लाओगे मेरे भाई? डोंट लेकर क्या आओगे। और आगे बढ़ता हूं भाई, और आगे बढ़ता हूं बेटा मेरे। श्याम, श्याम कितना बंदा है? एक है। जब एक है तो verb कैसी आएगी बेटा? सिंगुलर। क्या आएगा लाडलो? डजेंट आएगा आपका। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? आपका डजेंट आएगा। क्या आएगा रे लाडलो? बोलो एक बार जल्दी से, डजेंट आएगा। एक छोटी सी बात बेटा, डजेंट हो या do not हो, डोंट हो, दोनों के साथ आती बेटा verb की फर्स्ट फॉर्म है, और दोनों नहीं, आप तो ऐसे याद रख लो, अगर सेंटेंस के अंदर बेटा do, does या फिर डिड कहीं पे भी बेटा मिल गया आपको, तो इसके साथ में हमेशा बेटा verb की आपकी फर्स्ट फॉर्म आएगी। क्यों आएगी? क्योंकि जो ट्रीटमेंट आपको मेन verb पे करना था ना, वो आपने हेल्पिंग verb पे कर दिया।
समझ रहे हैं भाई? मान के चलो आपने डज ले लिया तो यार ई एस तो तुमने लगा दिया, अब दोबारा से ई एस क्यों लगाओगे भाई, जरूरत ही नहीं है। तो ये कहानियां बिल्कुल बढ़िया से याद रखो। नेक्स्ट बेटा मेरे, नेक्स्ट कहता है one of my sisters is are, मेरे प्यारे बच्चों मेरी बहनों में से एक, मेरी बहनों में से एक जा रही है ट्रिप के लिए मुंबई। अब बेटा क्या मेरी सारी बहनें जा रही हैं? नहीं जा रही। बहन कितनी जा रही है? कोई एक। बहन कितनी जा रही है मेरे प्यारे बच्चों? कोई एक। तो इस एक की वजह से आपके सेंटेंस के अंदर आने वाली verb हो जाएगी बेटा इज। क्या हो जाएगी मेरे दोस्त आपकी? इज होगी। क्या होगी मेरे लाडलो? verb जो होगी आपकी इज होगी। डन है, ये बात नहीं है, बात क्लियर हुई भाई? क्या होगा आपका? इज होगा, तभी क्वेश्चन बन सकता है। अब यहां का क्या कहानियां थी वो भी समझो मेरे प्यारे बच्चों। जब भी कभी सेंटेंस के अंदर आपको वन ऑफ द देखने को मिलेगा तो लाइफ में याद रखना हमेशा प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है। क्यों आता है बेटा? क्योंकि ये जो आपकी प्रेपोजिशन ऑफ है ये काम करती है सिलेक्शन का। सिलेक्शन करने का मतलब होता है मेरे दोस्त चुनाव करना। चुनाव करने का मतलब क्या होता है? छांटना। छांटने का मतलब क्या होता है? चुनना। और बेटा चुनोगे आप तभी या फिर छांट आप तभी सकते हो जब कम से कम आपके पास दो ऑप्शन हो, कम से कम दो ऑप्शन। और बेटा कम से कम दो भी रहे तो भी आपका प्लूरल है। तो याद रखना मेरे दोस्त कि आप जब भी कभी बात करोगे वन ऑफ द की तो हमेशा नाउन आएगा प्लूरल काउंटेबल नाउन। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों आप चुन करके तो किसी एक को निकालोगे भाई, चुन करके तो आप किसी एक को निकालोगे और उस एक की वजह से सेंटेंस के अंदर आने वाली verb कैसी होगी मेरे दोस्त? सिंगुलर verb होगी। उस एक की वजह से सेंटेंस के अंदर आने वाली जो verb होगी आपकी वो verb कैसी हो जाएगी मेरे लाडलो? आपकी सिंगुलर verb हो जाएगी। बात समझ गए भाई? बात तो कहीं ना कहीं इस एक की हुई है ना भाई, जो मेन काम हो रहा है वो उस एक की वजह से हो रहा है, इस एक की वजह से बेटा verb आई सिंगुलर। अब इसकी वजह से क्यों आई? क्योंकि मेरे प्यारे बच्चों अगर आपके कोई भी दो सब्जेक्ट प्रेपोजिशन ऑफ के साथ जुड़ते हैं, ध्यान से सुनना मेरे भाई, अगर कोई भी दो सब्जेक्ट, टीम से बात कर लीजिए बेटा मेरे, अगर आपकी कोई भी दो सब्जेक्ट जो है आपकी प्रेपोजिशन ऑफ के साथ जुड़ते हैं तो ऐसी स्थिति में जो आपके सेंटेंस के अंदर आने वाली verb होती है वो मेरे प्यारे बच्चों हमेशा आती है according to the first subject. इसके अकॉर्डिंग आएगी मेरे भाई? अकॉर्डिंग टू द आपकी फर्स्ट सब्जेक्ट। तो कहानियां बिल्कुल क्लियर रखिएगा, डन है बात? कहानी बिल्कुल आप एकदम क्लियर रखिएगा, अदरवाइज बेटा जी दिक्कत हो जाती है। तो यहाँ पे भी तो यही हुआ था भाई, ऑफ के साथ आपके दो सब्जेक्ट जुड़ गए थे तो आपकी जो verb आई वो पहले वाले के अकॉर्डिंग आ गई, तो क्वेश्चन आपका बन गया। ठीक है जी, चलो अब बेटा मैं फिर इस क्वेश्चन पे एक बार वापस आया, वन ऑफ माई सिस्टर्स, तो देखो वन ऑफ आया, फिर यहाँ पीसीएन आया सिस्टर्स, लेकिन बात तो उस एक की हुई, उस एक की वजह से verb कैसे है बेटा? सिंगुलर verb. तो क्या आ गया आपका? इज आ गया। क्या आ गया मेरे भाई आपका? इज आ गया। डन, कोई दिक्कत? चलिए क्वेश्चन आ गया बेटा आपके सामने एट्थ क्वेश्चन आ गया बेटा मेरे eighth, the man with all the birds. क्या करा बेटा? The man with all the birds. बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ गया बेटा। मैं कह रहा हूं मनुष्य साथ ही साथ सभी पक्षी जो है, लिव या lives on my street, on my street, एक आवर, एक बजे तक।
चले मेरे प्यारे बच्चों, क्या कहता हूं बेटा मैं, the man with all the the birds, मनुष्य साथ ही साथ बेटा सारे के सारे पक्षी, मनुष्य साथ ही साथ बेटा सारे के सारे पक्षी। क्या कह रहा है, लिव या फिर लिव्स ऑन माई स्ट्रीट, मेरी जो है गली में रहता है। अब बेटा जैसे ही यहाँ पे बात आई, आप बोलोगे सर अब बताओ, मनुष्य भी रहते हैं और साथ ही साथ सारे के सारे पक्षी भी रहते हैं। अब बेटा क्वेश्चन यहाँ पे फंसने शुरू हो गए। तो मेरे प्यारे बच्चों एक छोटी सी बात बताओ, इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपके मन में कुछ आ रहा है क्या? आपको कुछ लग रहा है कि सर इसमें कुछ मुझे हिंट मिल रहा है? मनुष्य साथ ही साथ सारे के सारे पक्षी जो है इस गली में रहते हैं, इस स्ट्रीट में रहते हैं। तो मेरे दोस्त जो मेन फोकस हो रहा है ना, वो फोकस किस पे जा रहा है? मनुष्य पे जा रहा है। मेन फोकस किस पे जा रहा है बेटा? मनुष्य पे जा रहा है, क्योंकि मेरा ध्यान किस पे जा रहा है? मनुष्य पे जा रहा है। तो लाडलो इसकी क्या कहानी है, तो इसकी कहानी को समझो थोड़ा सा कि मेरे प्यारे बच्चों अगर आपके कोई भी दो सब्जेक्ट आपको कभी भी लाडलो विद के साथ या फिर अलोंग विद के साथ या फिर टुगेदर विद के साथ या फिर इंक्लूडिंग के साथ या फिर दोस्तों एक्सक्लूडिंग के साथ, लाइक अनलाइक या फिर बेटा एंड नोट या फिर बेटा एज वेल एज। ठीक है मेरे दोस्त, अगर इनमें से किसी के भी साथ मेरे दोस्तों आपके कोई भी दो सब्जेक्ट जुड़ जाते हैं, इनमें से किसी के भी साथ में मेरे दोस्त अगर आपके कोई भी दो सब्जेक्ट जुड़ जाते हैं, तो ऐसी स्थिति प्यारे बच्चों बिल्कुल क्लियर रखिएगा आप सारे बच्चे कि भाई ऐसी स्थिति में जो बात असली हो रही होती है ना, यानी कि जो मेरा पूरा पूरा फोकस हो रहा होता है, जिसकी तरफ हमारा ध्यान जाता है, वो हमारा होता है बेटा सब्जेक्ट फर्स्ट। वो हमारा कौन होता है बेटा? सब्जेक्ट फर्स्ट। यानी कि पूरा पूरा जो हमारा ध्यान गया ना, वो ध्यान किस पे गया भाई? सब्जेक्ट फर्स्ट पे गया। और बेटा जैसे ही आपके सब्जेक्ट फर्स्ट पे आपका पूरा का पूरा ध्यान गया तो आप समझदार हैं कि फिर verb भी मेरे भाई किसके अकॉर्डिंग आनी चाहिए? According to the first subject. किसके अकॉर्डिंग आनी चाहिए बेटा मेरे? According to the first subject, according to the first subject. ठीक है, बात क्लियर हो गई मेरे भाई, according to the first subject. जब भी कभी सेंटेंस के अंदर कोई भी आपके दो subject with, along with, together with, including, excluding, like, unlike, not, and not, but not या फिर बट के साथ जुड़ेंगे तो प्यारे बच्चों ऐसी स्थिति में पूरा का पूरा फोकस ही पहले पे चला जाएगा और पहले पे जाने की वजह से आपके सेंटेंस के अंदर verb किसके अकॉर्डिंग आएगी? पहले वाले के अकॉर्डिंग आएगी। जैसे आपने सुना होगा बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं, जैसे एक अच्छा एग्जाम्पल यहीं से आपको देता हूं बेटा। मैंने बोला अ टेन ईयर ओल्ड या फिर a seven year old old child including ten people was या वर died in an accident. बेटा क्वेश्चन को समझने का प्रयास करना, इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन मैंने बोला। मैंने क्या बोला बेटा कि एक सात साल के बच्चे सहित दस लोगों की मृत्यु हो गई एक्सीडेंट में, हादसे में। अब बेटा एक बात बताओ, क्या दस लोगों पे आपका ध्यान जा रहा है? एक सात साल के बच्चे सहित दस लोगों की मृत्यु हुई, तो पूरा का पूरा फोकस हमने किस पे उठा के रख दिया? सात साल के बच्चे पे। तो बेटा ये फोकस चेंजिंग का खेल है, जिस पे ज्यादा फोकस उसी के अकॉर्डिंग verb. बेटा फोकस किसके हिसाब से आया? बच्चे के हिसाब से। बच्चा कितने का था? सात साल का था। कितने थे बच्चे? एक बच्चा था मेरे भाई। जब ये बच्चा एक था तो verb भी इसके अकॉर्डिंग सिंगुलर है, क्योंकि चाइल्ड सिंगुलर है। तो बेटा क्या आ गया तुम्हारा? वाज आ गया। क्या आ गया मेरे प्यारे बच्चों? वाज आ गया। तो आप थोड़ी सी बात को क्लियर कर लो भाई, बात सीधी सीधी है मेरे भाई। बात क्या है कि जब भी कभी आपके कोई भी दो सब्जेक्ट किससे जुड़ेंगे, आपके as well as, with, along with, together with, including, excluding, like, unlike, not and not या फिर बट के साथ अगर कोई भी दो सब्जेक्ट जुड़े मेरे भाई, तो आपके सेंटेंस के अंदर आने वाली verb हमेशा आएगी बेटा जी according to the first subject. किसके अकॉर्डिंग? फर्स्ट सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपकी जो सेंटेंस में verb आ जाएगी। डन है जी बात। चलिए अब बेटा मुझे आप बताओ क्या आएगा इसमें, मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से बताओ, कमेंट में मेंशन करना, मैं आपकी कमेंट्स पढ़ूंगा। मैं भी तो देखूं आखिरकार कितने बच्चे मेरे से ईमानदारी से पढ़ते हैं। भाई मेन चीज़ क्या है, मैं आपके लिए वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ, डेली पोस्ट कर रहा हूँ, बढ़िया बराबर एक एक घंटे क्लास के आसपास जाने दे रहा हूँ मैं, तो उस क्लासेस का कितने बच्चे बेनिफिट ले रहे हैं बताओ बेटा क्या आएगा, लिव आएगा या फिर लिव्स आएगा? कमेंट करो बेटा, भाग के जल्दी से कमेंट करो, पहले बाद में बात करेंगे इसके आगे की, पहले आप कमेंट कर दीजिए। चलिए उम्मीद करता हूँ आपने कमेंट की होगी और आप करेंगे। तो बेटा मेन क्या है यहाँ पे, मेन सिंगुलर है बेटा, इस सिंगुलर के अनुसार verb कैसी आएगी? सिंगुलर। अब verb सिंगुलर कौन सी होती है जिसमें एस या एस जुड़ता है, और जैसी बात एस या एस की आई तो आपका क्या आ जाएगा भैया? लिव्स आएगा। क्या आएगा मेरे भाई आपका? लिव्स आएगा बेटा। चलो और आगे बढ़ गया, द मूवी इंक्लूडिंग, बेटा देखो ध्यान से, इंक्लूडिंग अभी पढ़ा क्या था ना, इंक्लूडिंग एक्सक्लूडिंग वाली बात, तो verb किसके हिसाब से आएगी? मूवी के हिसाब से। मूवी क्या है भैया? सिंगुलर। जब सिंगुलर है तो बेटा क्या आएगा? टेक आएगा या टेक्स आएगा? आप बोलोगे सर टेक्स आने वाला है। क्या आने वाला है मेरे प्यारे बच्चों? टेक्स आने वाला है, क्यों? क्योंकि हमें सिंगुलर verb चाहिए। और देखो question, players as well as the captain, बेटा प्लेयर्स साथ ही साथ कैप्टन, बेटा बात किसकी हो रही है ज्यादा? एज वेल एज के साथ आपके दो सब्जेक्ट जुड़े, बात ज्यादा किसकी हुई? प्लेयर्स की हुई। प्लेयर्स क्या है बेटा? प्लूरल है, और जब प्लूरल हो गया तो verb भी लाडलो कैसे आएगी आपकी? प्लूरल आएगी। कैसे आएगी मेरे प्यारे बच्चों? प्लूरल verb आएगी। और आगे बढ़ जाओ, अब देखो वो तो गई बात है, वो तो गई, डन है बात। चलो खैर बात आपको डन हुई है, समझ में बेटा आई है। बेटा आइदर आंसर, यानी कोई सा तो आंसर जो है एक्सेप्टेबल है। तो जब बेटा जब जैसे आपका either, neither, any, each, every, इनसे सेंटेंस की शुरुआत होती है बेटा मेरे, तो आपका फोकस एक एक पे होने का मतलब एक एक पे आप फोकस करने का प्रयास करते हो, इसलिए बेटा ऐसी स्थिति में आपकी verb आती है सिंगुलर verb. कैसी आती है बेटा? सिंगुलर verb. तो आपका क्या आ जाएगा? इज आ जाएगा। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? आपका इज आएगा।
क्या आएगा मेरे भाई आपका? इज़ जो है परफेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए दोस्तों और आगे बढ़ता हूँ। क्वेश्चन नंबर आ गया बेटा आपके सामने में किस पे? ट्वेल्व पे। क्वेश्चन नंबर किस पे आया बेटा? मैं ट्वेल्व पे आ गया। Every one of those books is या आर फिक्शन. क्या कह रहा है बेटा? Every one of those books is या आर फिक्शन. बेटा फिर से देखो, एवरी वन ऑफ आया। पहली बात तो बेटा ऑफ आया, दो सब्जेक्ट जुड़े इसमें बेटा। पहला सब्जेक्ट क्या? एवरी वन। और बेटा ध्यान रखना लाडले, अगर कोई भी सेंटेंस का सब्जेक्ट वन या फिर बडी पे खत्म होता है, जैसे कि बेटा मैंने बोला आपके सामने एवरी वन एवरीबडी, या फिर मेरे भाई समवन समबडी, या फिर लाडलो नो वन नोबडी, या फिर मेरे प्यारे बच्चों एनी वन एनीबडी। फिर से सुन लो, अगर कोई भी आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट वन या फिर बडी पे खत्म होता है तो इसके साथ में आने वाली जो verb होगी वो हमेशा आपकी कैसी verb हो जाएगी भाई? सिंगुलर verb आपकी हो जाएगी। कैसी verb हो जाएगी मेरे भाई? सिंगुलर verb हमारी हो जाएगी। तो इसीलिए मेरे दोस्तों जो ये क्वेश्चन आपका बना, एवरी वन आते ही तुरंत आपकी verb कैसी आएगी? सिंगुलर। तो क्या आएगा बेटा? इज आएगा। और आगे बढ़ गया, ब्लैंक इज या are the news on five और सिक्स। ये कह रहा क्या खबर पांच is eight five और सिक्स। तो आप देख सकते हो बेटा बात किसको रही? न्यूज की। बेटा न्यूज मैंने नाउन चैप्टर में पढ़ा रखा है आपको कि न्यूज कैसा होता है? सिंगुलर होता है। दिखता प्लूरल है, होता सिंगुलर है। समझ रहे हो? ऐसे बहुत सारे नाउन है जो कि दिखने में प्लूरल होते हैं लेकिन वास्तव में सिंगुलर होते हैं। उन्हीं में से एक है बेटा हमारा न्यूज। जैसे politics, economics, mathematics, summons, measles, mumps, billiards, linguistics, phonetics, ये सब बेटा क्या होते हैं? दिखने में प्लूरल है लेकिन वास्तव में मेरे लाडलो सिंगुलर है। और सिंगुलर होने की वजह से भाई आप verb भी सिंगुलर लाओगे। क्या लाओगे? इज। लो बेटा मैथमेटिक्स आ गया, अभी पढ़ा रहा था बेटा सिंगुलर है तो क्या आएगा? इज आएगा। राम्स फेवरेट वाइल सिविक्स, बेटा फिर से क्या सिंगुलर है लाडलो, क्या आएगा आपका? इज आएगा। ठीक है भाई, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही तो verb लेके आओगे भाई, क्यों मेरे दोस्तों बोलो एक बार, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही तो verb लेकर के आओगे। चलो बात समझ में आ रही है, मजा आ रहा है ना? अगर मजा आ रहा है तो बेटा मेरे आप मुस्कुरा दो, क्योंकि मेन चीज क्या है? आपकी खुशी। आप खुश हैं तो बेटा मैं भी पूरा खुश हूं। और आगे बढ़ गया लाडलो, क्वेश्चन आ गया रहा, eight dollars blank the price of a movie these days. ये कह रहा है आठ डॉलर जो है वो अपने आप में कीमत है किसकी? एक मूवी की। बेटा बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट पढ़ाने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। अगर मेरे प्यारे बच्चों आपका कोई भी सेंटेंस आपको टाइम या फिर वेट या फिर अमाउंट या फिर मेरे दोस्तों डिस्टेंस को दिखा दे, इसको दिखा दे बेटा, टाइम को, वेट को, अमाउंट को, डिस्टेंस को, अगर कोई भी सेंटेंस का सब्जेक्ट दिखा रहा है, फिर से सुन लो बेटा मेरे, अगर कोई भी सेंटेंस का सब्जेक्ट टाइम को, वेट को, अमाउंट को, डिस्टेंस को दिखा रहा है, टाइम कैसे दिखाएगा बेटा? जैसे five hour, two hour, six hour. Amount कैसे दिखाएगा? Fifty thousand rupees, fifty thousand dollar. Weight कैसे दिखाएगा? सिक्सटी किलोग्राम्स, ये सारी चीजें। और बेटा डिस्टेंस जैसे fifty kilometre, sixty kilometre, seventy kilometre, ये सारी चीजें दिखाए। तो मेरे लाडलो एक छोटी सी बात देखना कि क्या इसका इस्तेमाल एक यूनिट के रूप में हो रहा है? यूनिट के रूप में यानी कि इन सबको एक मान के काम कर रहे हो आप। अगर बेटा एक मान के काम कर रहे हो तो, तो मेरे लाडलो हमेशा verb आएगी सिंगुलर verb.
कैसी verb आएगी मेरे भाई? सिंगुलर verb. बोलो मेरे भाई बोलो, कहानी बहुत गजब की पढ़ा रहा हूं, ऐसा नहीं ऊपर ऊपर की बातें जा रही, बिल्कुल सीधी सीधी दिमाग में जानी चाहिए। क्या कि अगर सेंटेंस का सब्जेक्ट बेटा टाइम, वेट, अमाउंट या फिर डिस्टेंस को दिखाएगा तो सेंटेंस के अंदर आने वाली जो बेटा आपकी verb होगी वो कैसे आएगी? सिंगुलर आएगी। कब आएगी? जब ये एक यूनिट के रूप में काम करेंगे, यानी कि जो भी चीज आप दिखा रहे हो अगर ये पूरी की पूरी मिलकर के एक बन रही है तो तो verb आएगी भाई सिंगुलर। और बेटा अगर ये डिवाइड हो रहा है, बट रहा है, क्या मेरे दोस्त बटता हुआ दिख रहा है, खर्च होता हुआ दिख रहा है, टुकड़ों में दिख रहा है, समझ रहे हैं? अगर ये आपको कैसे दिख रहा है? डिवाइडेड फॉर्म में दिख रहा है, चाहे कुछ भी हो बेटा, ठीक है, इसमें टुकड़े हो रखे हैं, तो लाड लो फिर आपकी verb आएगी प्लूरल verb. तो फिर verb कैसी आएगी मेरे भाई? आपकी प्लूरल verb आएगी, तो आएगी आपकी प्लूरल verb. डन है बात? उम्मीद करता हूं बात आपको क्लियर हुई है। फिर से सुन लो भाई, कोई भी सेंटेंस का सब्जेक्ट अगर इनमें से कुछ भी दिखाएगा और वो एक साथ एक यूनिट के रूप में उसे शो करता है तो verb आती है बेटा सिंगुलर, और अगर वो यूनिट के रूप में शो नहीं कर रहा, वो बटे हुए के शो फॉर्म में जा रही चीजें, तो आपकी बेटा verb आएगी प्लूरल। ठीक है जी, चलिए जैसे कि आप इधर जाइए, इसमें आप देख सकते हो बेटा आठ डॉलर क्या है अपने आप में, प्राइस है किसका, एक मूवी का। तो आठ के आठ डॉलर आप एक साथ दोगे, टुकड़ों में दोगे कि ले भाई एक डॉलर ले, फिर एक डॉलर ले, फिर एक डॉलर ले, ऐसा तो होगा नहीं बेटा। आप आठ के आठ डॉलर को एक साथ दोगे, एक यूनिट के रूप में आपने रखा। जैसे बेटा एक साथ दोगे तो क्या आएगा आपका, इज आएगा लाडले, क्या आएगा आपका, इज आएगा। चलो भाई क्वेश्चन नंबर आ गया सोलह। योर पेंट्स, क्या करा बेटा, योर पेंट्स इज या आर एट क्लीनर्स, तुम्हारी जो पेंट है वो क्लीनर के पास है। किसके पास है भाई? क्लीनर के पास है, यानी कि लॉन्ड्री में गई हुई है धुलने के लिए। चलो भैया तुम्हारी पेंट तो गई, अब इसको संभाल बेटा। पैंट्स, जीन्स, शॉर्ट्स, ट्राउजर्स, ये सब बेटा प्लूरल होते हैं, तो verb कैसे आएगी? प्लूरल आएगी। नेक्स्ट देयर, अरे वाह भाई, दुनिया का सबसे बड़ा डमी सब्जेक्ट पूरी english के अंदर कोई है तो वो देयर है, समझ रहे हैं? देयर अपने आप में एक ऐसा हस्बैंड मान लो मेरे दोस्त जिसकी एक परसेंट नहीं चलती, जिसकी पत्नी उसको मुंह ही नहीं लगाती भाई, समझ रहे हैं? एक ऐसा सब्जेक्ट जिसकी पत्नी उसको मुंह नहीं लगाती, समझ लो वो देयर है। सबसे ज्यादा बेइज्जती अगर किसी की होती है english में तो बेटा देयर की होती है। क्यों होती है? देखो ध्यान से बेटा मेरे, मान लेता हूं कोई सेंटेंस मैंने बनाया, ठीक है बेटा, देयर से मैंने उसकी शुरुआत कर दी, फिर भाई verb ले ली, फिर मेरे दोस्त ऑब्जेक्ट ले लिया। तो ऐसी स्थिति में ध्यान रखना बेटा कि देयर तो ना सिंगुलर होता ना प्लूरल होता भाई, इसकी तो वैल्यू नहीं, क्योंकि देयर अपने आप में होता है बेटा डमी सब्जेक्ट। देयर अपने आप में बेटा क्या होता है? डमी सब्जेक्ट होता है। हालांकि डमी सब्जेक्ट हमारे पास इट भी होता है, लेकिन इट के अकॉर्डिंग एटलीस्ट verb आ जाती है, सिंगुलर verb, लेकिन देयर के अनुसार तो verb भी नहीं आ सकती। ठीक है, ये सबसे बड़ा डमी होता है बेटा। तो अब ये जो verb आएगी किसके हिसाब से आएगी बेटा? अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्ट आती है। इसके हिसाब से आती है बेटा, अकॉर्डिंग टू द ऑब्जेक्ट आती है। क्यों? क्योंकि बेटा देयर को ना तो आप इसे सिंगुलर बोल सकते हो, और ना ही मेरे लाडलो आप जो इसको प्लूरल बोल सकते हो। भाई ये ना आपका सिंगुलर है ना ही आपका प्लूरल है, ये तो बेटा डमी है। डमी का मतलब क्या, एक तरीके से बस दिख रहा है कि सब्जेक्ट है, बाकी इसकी वैल्यू कुछ नहीं है। ठीक है दोस्त, तो आपकी जो सेंटेंस के अंदर आने वाली verb होगी वो किसके अकॉर्डिंग आएगी बेटा, ऑब्जेक्ट के अनुसार। यानी कि अगर ऑब्जेक्ट सिंगुलर हुआ तो verb भी सिंगुलर, ऑब्जेक्ट प्लूरल हुआ तो बेटा verb भी आपकी प्लूरल। डन है बात, चलो बढ़िया से बात समझ में आ रही है। आ जाओ क्वेश्चन पे। बेटा देर आ गया तो देर के बाद क्या करो, 15 कैंडीज, बेटा 15 कैंडीज क्या है, प्लूरल। अब जैसी प्लूरल तो क्या है बेटा, were in that bag. Now there, बेटा फिर से आ गया देयर, ओनली वन लेफ्ट, बेटा कितनी लेफ्ट हो रखी है, वन। बात किसके वन की, तो वन के अकॉर्डिंग बेटा क्या आएगा तुम्हारा, इज आएगा। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों, आपका इज आएगा। डन है बात? अरे बात समझ में आ रही नहीं आ रही? उम्मीद तो बेटा मुझे यही है कि आपको चीजें क्लियर हो रही हैं। और आओ बेटा next question, the committee blank debate या फिर डिबेट्स दीज क्वेश्चंस केयरफुली। जो कमेटी है वो डिबेट करती है इन क्वेश्चंस पे बड़ी सावधानी पूर्वक। बेटा कमेटी क्या अपने आप में ग्रुप ऑफ पीपल्स, भाई लोगों के समूह से ही तो कमेटी बनती है, एक आदमी की तो कमेटी होती नहीं। अब बेटा मेरे अगर ये डिबेट कर रहे हैं तो यानी कि इनके कहीं ना कहीं वैचारिक मतभेद है, अभी तो बहस हो रही है। अगर सबकी बात हाँ हो गई तो बहस किस बात की? आप खुद बताओ, आपके घर में पंद्रह मेंबर हैं मान लेता हूं, और वो पंद्रह के पंद्रह गाड़ी लाने को तैयार हैं, तो क्या कभी बहस होगी? नहीं होगी। अब पंद्रह में से पांच कहते हैं नई गाड़ी खरीदेंगे, पांच कहते हैं पुरानी गाड़ी खरीदेंगे, और पांच कहते हैं गाड़ी ही नहीं खरीदेंगे, हम तो टैक्सी यूज करेंगे। तो यहाँ बहस होगी नहीं होगी? होगी। क्यों? क्योंकि बेटा बट चुके हैं। तो जब भी कभी कोई कलेक्टिव नाउन मेरे लाडलो एक समूह के रूप में काम करे, सब मिलके काम करे, तो तो वहां पे बेटा वो एक ग्रुप होता है। एक ग्रुप होता है तो लाडले verb आती है सिंगुलर verb. और जब बेटा मेरे कोई समूह यानी कि कलेक्टिव नाउन आपस में बट चुका होता है तो वहां verb आती है मेरे लाडलो प्लूरल verb. कैसे आती है बेटा? प्लूरल verb आती है। कहानी क्लियर रखना, बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। तो बेटा जब ये डिबेट कर रहे हैं यानी बटे हुए हैं तो verb प्लूरल और प्लूरल क्या होगा बेटा? डिबेट होगा। Next question, the committee members very different lives in private. देखो बेटा क्या कह रहा है कि कमेटी मेंबर्स, अब देख लो तो खुद ही मेंबर्स की बात कर दिया, मेंबर्स बेटा प्लूरल है, प्लूरल है तो verb भी क्या आएगी बेटा? प्लूरल verb आ गई आपकी। क्या आ गई बेटा आपकी? प्लूरल verb आ गई। नंबर आया बेटा बीस। The prime minister together with his wife, बेटा आप फिर से जानते हो बात को, टुगेदर विद के साथ दो सब्जेक्ट जुड़े, पढ़ा के आया था अभी, with along with, together with, including, excluding, like, unlike, not, but not and not, कि इन सबके साथ में verb कैसी आती है मेरे लाडलो? Singular verb, sorry first subject के अकॉर्डिंग verb आती है बेटा। फर्स्ट क्या, प्राइम मिनिस्टर यानी इकलौते हैं, अकेले हैं, तो verb भी क्या आएगी बेटा? सिंगुलर verb. क्या आएगा आपका? ग्रेट्स आएगा। नेक्स्ट बेटा, all of the CDs even the sacred one. अब आप देख सकते हैं सारी की सारी सीडियां, साथ ही साथ एक सेक्रेड जो पवित्र वन थी वो भी।
तो लाडलो जैसे ही ऑल ऑफ द सीडीज की बात हुई, सारी सीडीज की बात हुई, तो बेटा बात किसकी होगी? प्लूरल की हो गई लाडलो। किसकी बात हुई? प्लूरल की हुई। प्लूरल की होते बेटा क्या आएगा आपका? आर आ जाएगा लाडले। Next, almost all of the water, all of the water, सारा का सारा पानी। बेटा पानी क्या होता है? अनकाउंटेबल नाउन होता है, अनकाउंटेबल नाउन होता है। हालांकि यहाँ पे ऑल की जगह होल वाटर होना चाहिए था, लेकिन जो भी है बेटा पानी की बात हुई, पानी अनकाउंटेबल है और अनकाउंटेबल के साथ verb आती है मेरे प्यारे बच्चों, सिंगुलर verb. कैसी आती है मेरे प्यारे बच्चों? आपकी सिंगुलर verb आती है। और आगे बढ़ता हूं बेटा, डू या डज एनी वन, बेटा एनी वन आ गया, आपको पढ़ा करके आया था, अगर याद आ रहा हो तो आप देख सकते हो। देखो ये रहा वन, वन या फिर बड़ी वाले शब्द के साथ verb हमेशा कैसी आती है लाडलो? सिंगुलर verb आती है। कैसी आती है मेरे भाई? सिंगुलर verb आती है। आप आए इस क्वेश्चन पे, अब देखो भैया एनी वन आया सिंगुलर verb, बेटा डू आएगा डज आएगा? आप बोलोगे सर डज आएगा। क्या आएगा मेरे भाई आपका? डज आएगा। क्या आएगा मेरे दोस्त आपका? डज आएगा। क्लियर? अरे बात समझ में आ रही नहीं आ रही? लो मेरे भाई क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पढ़ा के आया था बेटा, आप आंसर कर सकते हो, बताओ जल्दी से क्या होगा। अभी पढ़ाया था बिल्कुल जस्ट पिछले वाला क्वेश्चन और ये क्वेश्चन सेम है मेरे दोस्त। क्या कह रहा हूं मैं? नो वन हैज या have finished reading the book yet. No one has या फिर have finished reading the book yet. बताओ बेटा क्या होगा लाडलो। जैसी वन आया, आप सब समझदार हो सर, फिर से सिंगुलर verb आएगी तो क्या आएगी बेटा? हैज आएगा। Next, hurry up every one, one या बड़ी वाली बात आई बेटा, सिंगुलर verb क्या आएगी बेटा? इज। क्या आ गया बेटा मेरा आपका सीधा सीधा सा आ गया इज। क्या आ गया मेरे दोस्त आपका सीधा सीधा सा आ गया इज। क्या है मेरे दोस्त आपका सीधा सीधा सा इज आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, no my family blank live near my, नहीं मेरा परिवार मेरे पास में रहता है, मेरा परिवार मेरे मतलब लिव नियर बाई आसपास रहता है। बताओ बेटा क्या आएगा? सॉरी यहाँ पे नोट का भी इन्होंने इस्तेमाल किया हुआ है कि नहीं मेरा परिवार आसपास नहीं रहता। बताओ बेटा क्या आएगा आपका? बताइए मेरे प्यारे बच्चों क्या होगा आपका? नो नहीं मेरा परिवार आसपास नहीं रहता। बताओ लाडलो क्या होगा? मेरा परिवार आसपास नहीं रहता। बताइए लाडलो क्या होगा? बेटा मेरा परिवार है, कितना परिवार है मेरा? एक है। जब एक है तो verb कैसे आएगी लाडलो? सिंगुलर verb आएगी। नेक्स्ट बेटा आवर स्विमिंग क्लब, अब बेटा क्लब कि कौन सा क्लब है? स्विमिंग क्लब है, तो क्या आएगा लाडलो आपका? इज आएगा। Our swimming club is going to compete on Sunday, क्योंकि बेटा क्लब एक है यार, सीधा क्वेश्चन था। लो मेरे प्यारे बच्चों, द पुलिस ऑफिसर इज या are talking to parents of missing child, कि जो पुलिस ऑफिसर है वो बात कर रहे हैं पेरेंट्स से, किससे? मिसिंग चाइल्ड किससे। तो बेटा ऑफिसर, ऑफिसर क्या है लाडलो? इकलौता है। जब इकलौता है तो verb भी कैसे आएगी? सिंगुलर verb. और सिंगुलर verb आपकी क्या है बेटा यहाँ पे? इज है। क्या है मेरे दोस्त आपकी? इज है। कि the police officer is talking, क्या मेरे दोस्त the police officer is talking से आपका क्वेश्चन बनने वाला है। नेक्स्ट मेरे लाडलो, द पुलिस हैज नॉट या फिर have not released any information. बेटा बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
काफी ज्यादा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है बेटा पुलिस का क्वेश्चन। बेटा मेरे ध्यान रखना, पुलिस अपने आप में एक प्लूरल नाउन है, क्योंकि पुलिस किसी एक आदमी से नहीं बनती। बात समझने का प्रयास करो, पुलिस कभी एक आदमी से तो बनेगी नहीं कि लो मैं आ गया साहब, मैं बन गया पुलिस। नहीं मेरे दोस्त, पुलिस एक संगठन का नाम है, पूरे पूरे समुदाय को एक तरीके से मैं कह सकता हूं कि जो भी इंसान पुलिस में ज्वाइन होते हैं उन सभी का जो पूरा ऑर्गेनाइजेशन है उसको हम पुलिस बोलते हैं मेरे भाई। तो पुलिस प्लूरल है दोस्त, प्लूरल। क्या मेरे दोस्त? प्लूरल। और प्लूरल है तो verb क्या आएगी? हैव आएगी। आप बोलोगे सर ऊपर वाले, बेटा ऊपर वाले में पूरी पुलिस नहीं थी, पुलिस का एक ऑफिसर थे, पुलिस के जो केवल और केवल एक ऑफिसर थे। जब एक थे तो verb आई बेटा सिंगुलर, यहां पूरी पुलिस आ गई तो बेटा verb आएगी आपकी प्लूरल। चलो, मोस्ट वीमेन, ज्यादातर महिलाएं, बेटा वीमेन पढ़ा रखा है नाउन चैप्टर, अगर मेरे प्रयास बैच में आप पढ़ रहे हो तो आपको ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। ठीक है मेरे दोस्त, जिस बच्चे को english एकदम जीरो से सीखनी है और टॉप लेवल की सीखनी है और हंसते खेलते हुए सीखनी है, जो समझ में आए वो वाली english सीखनी है, तो मेरे दोस्त अभी अपने एप्लीकेशन पर मेरा प्रयास प्रहार बैच करके लॉन्च हो रखा है। मात्र एक सौ नब्बे रुपए के अंदर पूरी english आपको सिखाऊंगा, पूरी english, grammar भी, वोकैब भी, कॉम्प्रिहेंशन भी और बेटा प्रैक्टिस सेशन भी, जो कि अपकमिंग आपकी सभी वैकेंसीज के लिए हेल्पफुल होगा, भले ही वो सी एच एस एल की आपकी वैकेंसी हो, चाहे मेरे भाई एम टी एस की हो, चाहे आने वाली तुम्हारी सी पी ओ की वैकेंसी हो, चाहे कोई भी वैकेंसी हो जिसमें english आ रही है मेरे भाई, मैं गारंटी दे रहा हूं उस बैच को लेने के बाद दोबारा english में किसी टीचर की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मेरा आपसे बात है, ठीक है। और जब उस बैच को ले रहे हो तो भाई इस कोड वोड को थोड़ा देख लेना, वाई सेवन नाइन्टी फाइव, आठ सौ में पाँच कम है, ठीक है दोस्त। थोड़ा सा इस कोड का भी ध्यान रखना, यहाँ पे क्या है सब प्रमोशन और सारी चीज़ें बेटा कोड पे होती हैं, तो आप थोड़ा सा मेरा इस चीज़ में सपोर्ट कर दीजिएगा कि ये कोड आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें और अपने दोस्तों से भी करवाएं। वेल, बेटा अपने क्वेश्चन पे आता हूँ। बेटा ज़्यादातर महिलाएं, प्लूरल है बेटा, तो प्लूरल के साथ verb भी क्या आएगी आपकी, प्लूरल verb आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन लाड लो, आपके सामने आ गया some of the people waiting in line. बेटा देखो ज्यादातर जो लोग हैं, यानी कि कुछ पीपल जो कि इंतजार कर रहे हैं लाइन में, तो बेटा कुछ है किसके, लोगों के, तो लोगों का लोग पीपल है, प्लूरल है, तो प्लूरल का तो कुछ भी प्लूरल होगा, तो बेटा क्या आएगा आपका, आर आएगा लाड लो। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों, आपका आर आ जाएगा। क्वेश्चन आ गया बेटा, बोथ ऑफ यू, दोनों के दोनों तुम, बेटा जब दोनों ही तुम हो, मैं भी तुम भी, यानी हम दोनों, दोनों की बात कर रहे हैं, दोनों तुम, बेटा दो हैं तो प्लूरल है, तो क्या आएगा, नो आएगा। क्या आएगा मेरे भाई आपका, नो आ जाएगा। Next, several of my teeth, क्या बेटा, सेवरल ऑफ माई टीथ, कि मेरे दांतों में से ज्यादातर दांतों में क्या कैविटीज है मेरे भाई, सेवरल ऑफ माई टीथ। अब बेटा यहां से एक काम ना करूं, आपको इसकी भी एक कहानी आसानी से सिखा दूं, एक गजब की सी कहानी सिखा देता हूं, मजा आ जाएगा आपको। लाडलो ध्यान से देखना, अगर आपके बेटा मेरे कोई भी दो सब्जेक्ट ऑफ के साथ जुड़े तो आपके सेंटेंस के अंदर जो आने वाली verb है आप भी जानते हो और हम सब जानते हैं कि दोस्त पहले वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग verb आ जाती है, लेकिन किसी वजह से ये पहला सब्जेक्ट मान के चलो कुछ ऐसा सब्जेक्ट आ गया, जैसे कि बेटा मैंने बोला most of, majority of, several of.
plenty of, half of, one third of या फिर टू थर्ड ऑफ। तो मेरे लाडलो ऐसी स्थिति हो जाने पर जब ऐसा कोई सब्जेक्ट आपको देखने को मिल जाए तो ऐसी स्थिति में लाडलो होता क्या है भाई कि ये जो मेरा पहला सब्जेक्ट बेटा मैंने लिखा है ना भाई, ये तो कोई सब्जेक्ट के वास्तव में देखे तो ना सिंगुलर है ना प्लूरल, भाई ज़्यादातर मोस्ट, अब मोस्ट की मुझे ये तो नहीं पता वो सिंगुलर है प्लूरल है। ऐसी बेटा मेजोरिटी अधिकतर, सेवरल काफ़ी सारे, प्लेंटी काफ़ी, हाफ ऑफ आधे, वन थर्ड एक तिहाई। अब बताओ एक तिहाई तो यार एक से भी कम होता है, अगर ये एक होता तो सिंगुलर मान लेता, अब ये एक से भी कम चला गया इसे क्या मानूं। तो ऐसी स्थिति में लाडलो हम करते क्या है मेरे भाई कि हम अपने जो सेकंड वाला सब्जेक्ट होता है इसके अकॉर्डिंग verb लेकर के आ जाते हैं, ठीक है, according to the second subject. हमारी verb किसके अकॉर्डिंग आती है बेटा, सेकंड सब्जेक्ट। क्यों? क्योंकि ये जो हमारी बात हो रही है ये भी तो सेकंड सब्जेक्ट की ही बात हो रही है भाई। भाई हाफ ऑफ द मैंगोज, तो आधे क्या है मैंगोज, तो फाइनली बात तो मैंगोज की हुई है, तो क्यों ना हम सीधा मैंगोज को ही पकड़ के बैठ जाएं, समझ रहे हो भाई, क्यों ना हम सीधा उसी को पकड़ के बैठ जाएं। तो इस तरीके से आपको चीजें बिल्कुल क्लियर रखनी होंगी लाडलो। अब यही चीजें मैंने यहाँ क्लियर करने का प्रयास किया भाई। सेवरल ऑफ आ गया यार, सेवरल ऑफ के बाद आप तो ये देखो ना टिथ, टिथ क्या है प्लूरल होता है, टूथ सिंगुलर होता है, टिथ प्लूरल होता है। तो बेटा टिथ की बात हुई तो लाडलो इस टिथ की वजह से verb कैसे आएगी, प्लूरल, क्या आएगा आपका, हैव आ जाएगा। लो भाई सम ऑफ आ गया बेटा, सम ऑफ का तो कोई verb का इलाज है नहीं, हम तो चिल्ड्रन को देख सकते हैं, चिल्ड्रन क्या है प्लूरल है, जब ये प्लूरल है तो verb भी क्या आएगी बेटा प्लूरल आएगी आपकी, डोंट आ जाएगा, समझ रहे। देखो मोस्ट ऑफ आ गया लाडले, मोस्ट ऑफ, मोस्ट ऑफ का तो कुछ कर नहीं सकता। This software, most of this software, कितना सॉफ्टवेयर है भाई, एक है। जब बेटा एक है तो verb भी कैसे आएगी, सिंगुलर आएगी। क्या आ गया आपका, इज आ गया। क्या आ गया मेरे दोस्त आपका, इज आ गया। बिल्कुल verb क्लियरिटी पे आज काम कर रहा हूं आपके साथ में भाई, कम से कम सेंटेंस बनाना तो आया आपको, आपको verb की तो पता चले होना क्या है करना क्या है। 95% बच्चे english पूरी करके चले जाते हैं, verb में उलझे रहते हैं। अरे जब यार verb भी नहीं समझ में आई तो सेंटेंस कैसे बना लोगे, english सीखने का मतलब क्या है यार। मैन एंड वुमेन, बेटा मैन भी है और वुमेन भी है, दोनों की बात हो रही है, एंड के साथ जुड़ गए। आपको पता है जब जब दो सब्जेक्ट एंड के साथ जुड़ते हैं तो आपकी verb कैसी आती है लाडलो, प्लूरल verb आती है। कैसी आती है मेरे भाई, प्लूरल verb आती है। तो प्लूरल verb लगा दो ना भाई, क्या आएगा आपका, आर आएगा बेटा। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आपका, आर आ जाएगा। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आपका, आर आ जाएगा। और आगे बढ़ता हूं, देखो बेटा प्लेंटी ऑफ पढ़ाया था अभी, प्लेंटी ऑफ का तो कुछ हो नहीं सकता। मैंगोज आ रखा है, मैंगोज है बनानाज है, तो ये तो दोनों ही बेटा प्लूरल है। जब प्लूरल है तो verb भी कैसे आएगी लाडलो, प्लूरल। क्या आएगा आपका, आर आ जाएगा। नेक्स्ट बेटा a dictionary and an atlas, बेटा देखो, एक तो डिक्शनरी है तुम्हारे पास और एक है एटलस। एटलस यानी मैप्स वाली बुक। अब बेटा ये दोनों ही आपके जो एंड के साथ जुड़े, यानी बात दोनों की हो रही है। जब बेटा दोनों की हो रही है तो verb कैसी आएगी आपकी? प्लूरल आएगी। क्यों? क्योंकि दो सब्जेक्ट जुड़ के हमारे प्लूरल सब्जेक्ट बन जाते हैं। कैसे सब्जेक्ट बन जाते हैं बेटा? प्लूरल सब्जेक्ट बन जाते हैं। verb भी आपकी कैसे लाड लो, प्लूरल verb आपकी जो है आ गई है। चलो उम्मीद करता हूं बातें बढ़िया समझ में आ रही है। अगर बढ़िया समझ में आ रही है तो आप जल्दी से लाइक करो, एक बार शेयर करके आओ इस वीडियो को। तब तक मैं एक मिनट पानी पी लेता हूँ। हाँ मेरे दोस्त, चलो आ गया मैं वापस। करें फिर से एक बार जोश और जुनून के साथ शुरुआत। चलो बेटा जल्दी से करते हैं शुरुआत। ये लो बेटे बात, ये लो मेरे प्यारे बच्चों। The leader as well as his brothers. बेटा लीडर है और साथ साथ उसका ब्रदर्स है। बेटा जब as well as with along with की बात आती है तो verb आती है पहले के हिसाब से। पहला क्या है? लीडर। लीडर कैसे है बेटा? सिंगुलर। तो verb भी कैसे आएगी लाडलो? सिंगुलर। तो क्या आ जाएगा आपका? बिलोंग्स। क्या आएगा मेरे भाई? बिलोंग्स आएगा। और आगे बढ़ा, कैट्स एंड डॉग्स ब्लैंक बोलो डू या डज नॉट गेट. बेटा कुत्ते और बिल्लियां, कुत्ते और बिल्लियां दोनों अलग अलग है तो क्या आएगा बेटा आपका? प्लूरल verb आएगा, यानी कि डू आ जाएगा। और आगे बढ़ा बेटा 41 क्वेश्चन पर आ गया। द ब्रदर्स, सर लाडलो brothers as well as their sister. बेटा मेरे एज वेल एज के साथ दो सब्जेक्ट जुड़े, पहला क्या है? ब्रदर्स। ब्रदर्स क्या है बेटा आपका? प्लूरल। तो verb भी क्या आएगा बेटा मेरे? प्लूरल। क्या आएगा आपका? आर आ जाएगा। और आगे बढ़ गया लाडलो, the students accompanied by their teacher has या फिर have gone on a picnic. ये कह रहा है वह स्टूडेंट जो कि अकम्पेन्ड हुए उनके टीचर के द्वारा वो गए। बेटा पिकनिक पे कौन गया? स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स क्या है? प्लूरल। तो verb भी लाडलो क्या आएगी आपकी? प्लूरल verb, यानी कि मेरे प्यारे बच्चों हैव आएगा आपका। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आपका? हैव आ जाएगा। और आगे बढ़ जाओ भाई, ए लोट ऑफ हाउसेज। बेटा ए लोट ऑफ आ गया, lot of, most of, majority of वाले केस में किसके अकॉर्डिंग verb आएगी बेटा? सेकंड, हाउसेज प्लूरल है। जब बेटा प्लूरल तो verb भी क्या आएगी आपकी? प्लूरल, यानी क्या आएगा मेरे दोस्त? हैव आएगा आपका। क्या आएगा मेरे दोस्त आपका? हैव आएगा। और आगे बढ़ गया मेरे भाई, the children as well as their mother. बेटा एज वेल एज के साथ दो सब्जेक्ट जुड़े, पहला क्या? चिल्ड्रन। चिल्ड्रन क्या होता है बेटा? प्लूरल होता है, क्योंकि चाइल्ड सिंगुलर होता है, चिल्ड्रन प्लूरल होता है। चाइल्ड सिंगुलर होता है, चिल्ड्रन प्लूरल होता है। जब बेटा वो प्लूरल है तो verb भी क्या आएगी? प्लूरल, यानी कि बेटा मेरे आर। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आपका? आर आएगा। और आगे बढ़ गया, नेक्स्ट नंबर आया a large sum of money. बेटा क्या large sum of money, money क्या अनकाउंटेबल, तो अनकाउंटेबल के साथ बेटा verb क्या आती है? सिंगुलर verb. क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आपका? वाज आएगा। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों आपका? वाज आ जाएगा। लो फोर्टी सिक्स क्वेश्चन, डू या does they prefer chocolate chips, chocolate chip to चिप और शुगर कुकीज, चलो यहाँ और नहीं आना चाहिए, टू आना चाहिए, प्रीफर चॉकलेट चिप टू आएगा, ठीक है। चलो बेटा डू या डज दे, बेटा दे के अकॉर्डिंग चाहिए आपको verb, दे क्या है, प्लूरल होता है बेटा मेरे, दे कैसा होता है लाडलो, प्लूरल होता है, तो verb प्लूरल क्या आएगी बेटा, डू आ गया। चलिए नेक्स्ट, एक सेकेंड, प्रीफर इन्होंने verb बना रखे है, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, तो इसमें बेटा क्या आ गया आपका, डू आ गया। बाकी सही है क्योंकि यहाँ पे इन्होंने डू दे प्रीफर कर रखा है, verb मान के चले इसको, ठीक है, तो और लग के बिल्कुल ठीक था, ये कंजंक्शन यहाँ पे नहीं थी। लो बेटा क्वेश्चन नंबर आ गया 47, to an outsider the economics of this country seem या फिर सीम्स टू बी इन डिसएरे। ये कह रहे हैं बाहर वाले लोग इंसान के लिए जो कि एक आउटसाइडर है उसके लिए इस देश की जो इकोनॉमिक्स है ना, इस देश की जो इकोनॉमिक्स है वो अपने आप में बड़ी अजीब गरीब है। तो मेरे दोस्त ध्यान रखना, जब भी कभी आपका कोई भी एक ऐसा शब्द जो कि अपने सेकेंडरी मीनिंग में इस्तेमाल हुआ हो, कैसे बेटा सेकेंडरी मीनिंग में इस्तेमाल हो, मेनली जैसे पॉलिटिक्स हो गया, मैथमेटिक्स हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जिनका सेकेंडरी मीनिंग में निकलता है। जैसे मैं आपसे बोल दूं यार तेरी गणित अलग ही है, मैंने आपसे क्या बोला, यार तेरी गणित तो अलग ही है। अब यहाँ पे इस गणित शब्द का मतलब मैथमेटिक्स नहीं है, या फिर यहाँ जो मैं मैथमेटिक्स शब्द लेकर के आ रहा हूँ इसका मतलब गणित नहीं है। यहाँ इसका इशारा क्या है, आपके मैनेजमेंट अरेंजमेंट की तरफ मैं बात कर रहा हूँ कि यार तेरी गणित अलग है, यानी तेरा लॉजिक ही अलग है। तो जब भी कभी आप कोई ऐसे शब्द का इस्तेमाल करते हो बेटा जो कि आपने उसके सेकेंडरी मीनिंग में यूज किया है, तो अलाड लो ऐसी स्थिति में उसके साथ प्लूरल verb आती है। कैसी verb आती है मेरे भाई, प्लूरल verb आपकी आती है। तो ऐसी स्थिति में इकोनॉमिक्स किसकी भैया, इस देश की, तो यार वहाँ अर्थ अर्थशास्त्र तो पढ़ाया नहीं जा रहा उस देश में, तो सेकेंडरी मीनिंग हुआ, तो लाड लो यहाँ प्लूरल verb आएगी। क्या आएगी आपकी, सीम। क्या आएगा मेरे भाई, आपका सीम आ जाएगा। लो पॉलिटिक्स ब्लैंक, बेटा पॉलिटिक्स क्या है, दिखने में प्लूरल लेकिन है सिंगुलर, तो बेटा क्या आएगी, सिंगुलर verb आपके आगे बेटा मेरे इज, क्या आ गया लाड लो आपका इज आ गया। चलो और आगे बढ़ गया भाई, फोर इयर्स इज या आर ए लॉन्ग टाइम, बेटा चार साल एक लंबा समय, कितना समय, एक लंबा समय, कितना समय बेटा, एक लंबा समय। जैसे आपने इसको एक लंबा समय किया तो एक हुआ ना बेटा, एक की वजह से verb कैसे आएगी, सिंगुलर। क्या आएगा लाडलो आपका, इज आएगा। क्या आएगा मेरे भाई, इज आएगा। देन भाई पढ़ा क्या आया था ना आपको, टाइम वेट अमाउंट डिस्टेंस, अगर ये एक साथ एक बनते हैं तो verb सिंगुलर आएगी, और अगर बेटा ये एक साथ एक नहीं बन रहे तो मेरे लाडलो आपकी verb प्लूरल आएगी। क्या आएगी मेरे प्यारे बच्चों, आपकी verb प्लूरल आ जाएगी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया बेटा फिफ्टी, क्वेश्चन नंबर आया बेटा fifty. A large number of voters still vote या फिर votes along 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 straight party lines. बेटा एक बात तो, ए लार्ज नंबर ऑफ, क्या आ गया बेटा, a large number of voters वोटर्स की एक बड़ी संख्या ना, तो बेटा क्या आएगा आपका? वोट। क्या आएगा बेटा आपका? वोट। अब यहाँ पे ऐसा क्या हुआ मेरे प्यारे बच्चों, ध्यान रखना, अगर सेंटेंस के अंदर कभी भी आपको ए नंबर ऑफ देखने को मिले या फिर मेरे प्यारे बच्चों आपको द नंबर ऑफ देखने को मिले, ये बात मैंने अपनी पिछली वाली वीडियो में बता दी है आपको, जब मैं आपको सिंटेक्स की एक वीडियो पढ़ाया था जिसमें मैंने आपको ऑफ पढ़ाया था, तो उस दौरान पढ़ाई थी, कोई नहीं आप देख लीजिए। तो मेरे प्यारे बच्चों जब ए नंबर ऑफ आता है तो ऐसी स्थिति में ये इंडेफिनिट सब्जेक्ट बन के पीसीएन के अकॉर्डिंग बेटा verb आती है आपकी प्लूरल verb. और मेरे प्यारे बच्चों अगर ये द नंबर ऑफ आता है तो दा लग के डेफिनेट हो जाता है, तो आपकी फिर इस पीसीएन के अकॉर्डिंग verb आती है सिंगुलर verb. क्या आता है बेटा? सिंगुलर verb. क्या आता है बेटा? सिंगुलर verb. ठीक है जी, डन है बात, डन है बात। चलो बहुत बढ़िया, बात आपको पूरी पूरी क्लियर हुई है। आगे बढ़ता हूं भाई मेरे, rice and beans my favourite dish. ये कह रहा है जो कड़ी और चावल है, यानी राइस और बीन जो बात कर रहा है इन्होंने, वो फेवरेट डिश है और वो मुझे याद दिलाती है। बेटा कौन दिलाती है इसको याद? उसकी फेवरेट डिश। कौन दिलाती है बेटा उसको याद? उसकी फेवरेट डिश। और बेटा फेवरेट डिश जब एक है तो verb कैसी आएगी? सिंगुलर। यानी कि लाड लोग क्या आएगा? रिमाइंड्स। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? रिमाइंड्स। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? रिमाइंड्स। चलो और आगे बढ़ते। आज देखो एक नया काम करते हैं दोस्त, आज मेरे दिमाग में एक आइडिया आ रहा है, बड़ा अच्छा सा आइडिया आ रहा है। मैं ये देखना चाहता हूं कि आखिरकार मेरे यूट्यूब पे जो बच्चे पढ़ते हैं वो कितने ऐसे बच्चे जो लास्ट तक क्लास लेते हैं। ठीक है दोस्त, अब जो बच्चा लास्ट तक क्लास ले रहा है, जैसे जो भी मेरे से पढ़ रहा है मेरे दोस्त, वही यहाँ तक पहुंचेगा, अदरवाइज जो बच्चा बीच में स्किप करके चला गया वो तो यहाँ तक पहुंचेगा ही नहीं। तो उस बच्चे को आज एक कमेंट करना है और कमेंट में उसे क्या लिखना है, I am the warrior या फिर I am a warrior. ठीक है, I am a warrior, ये कमेंट आना चाहिए आज। और ये कमेंट वही बच्चा कर पाएगा जो लास्ट तक इस वीडियो को देखेगा। क्या कि I am a warrior, मैं भी एक योद्धा हूं, समझ रहे हो, मैं एक योद्धा हूं जो कि इस बार हर हालत में जो इस एग्जाम को फतेह करके रहूंगा। जो भी आपका अपकमिंग एग्जाम आ रहा है, ठीक है, आप उस एग्जाम को फतेह करके रहेंगे। तो देखते हैं कितने बच्चे मेरी क्लास में रियल वॉरियर्स हैं जो कि पूरी क्लास देखते हैं, जिनको वास्तव में पढ़ना है, क्योंकि लास्ट तक तो भाई देखो वही रुकेगा लाडलो जिसको वास्तव में अपने जो सपनों से प्यार है, समझ रहे हो, जिसके सपने उसको सोने नहीं देते। और ध्यान रखना, सपने वो नहीं होते जो आपको सोते वक्त आते हैं, सपने तो वास्तव में वो हैं जो आपको सोने नहीं दे रहे। तो देखते हैं कितने बच्चे मेरी क्लास में वॉरियर्स हैं। चलिए ये बात है बेटा क्लियर हुई। Next, the student and instructors each, बेटा ध्यान रखो स्टूडेंट्स और इंस्ट्रक्टर्स ईच, हर कोई होप करता है। बेटा जैसे ही मैंने शब्द लगाया ईच, हर कोई, यानी विद्यार्थी भी करते हैं इंस्ट्रक्टर्स भी करते हैं, यानी एक एक पे फोकस कर रहा हूं। फोकस किस किस पे? स्टूडेंट्स पे भी कर रहा हूं और विद्यार्थियों पे भी कर रहा हूं, यानी विद्यार्थियों पे और इंस्ट्रक्टर्स पे कर रहा हूं, दोनों ही प्लूरल है, कोई से भी फोकस कर लो, verb तो बेटा प्लूरल ही आएगी। तो क्या आएगा आपका? होप आएगा। क्या आएगा मेरे प्यारे बच्चों? होप आएगा। चलो और आगे बढ़ गया भाई।
क्वेश्चन नंबर बेटा 53, ईच एंड एवरी स्टूडेंट, बेटा देखो ईच और एवरी जैसे आ गया लाडले ध्यान रखना verb सिंगुलर आएगी। क्या आएगी बेटा? सिंगुलर आएगी। जब भी कभी सेंटेंस के अंदर लाडलो आपको ईच देखने को मिले, एवरी देखने को मिल जाए, every one, someone, no one, nobody, any one, any one, anybody, या फिर एवरी वन, एवरीबडी, ये शब्द जब भी कभी देखने को मिलते हैं लाडलो तो verb हमेशा सिंगुलर आती है। नेक्स्ट बेटा मोस्ट ऑफ द मिल्क, बेटा क्या आ गया? मिल्क। मिल्क क्या होता है लाडले? अनकाउंटेबल, मिल्क को गिना नहीं जा सकता, और जब मेरे दोस्त इसको गिन नहीं सकते तो verb कैसी आएगी इसके साथ? सिंगुलर verb. कैसी verb आएगी मेरे लाडलो? सिंगुलर verb. तो क्या आएगा आपका? हैज आएगा। क्या आएगा भाई? हैज आएगा। नेक्स्ट बेटा not only the students but also the instructor. अब बेटा पढ़ा के आया था नॉट ओनली बट आल्सो वाले केस में, आप याद करो, थोड़ा सा फीडबैक करो, यानी फ्लैशबैक में जाओ, और nor, either or, neither nor, not only but also के साथ जब भी कभी दो सब्जेक्ट जुड़ेंगे तो जो आपके सेंटेंस की verb आएगी वो हमेशा मेरे दोस्त according to the nearest subject आएगी। और नियरेस्ट क्या है भाई? इंस्ट्रक्टर। इंस्ट्रक्टर तो बेटा एक है, जब एक है तो verb भी कैसे आएगी? सिंगुलर। तो क्या आएगा लाडलो? हैज आएगा। क्या आएगा मेरे भाई आपका? हैज आएगा। और आगे बढ़ गया बेटा, the national club as well as civil society and women. बेटा एज वेल एज के साथ दो सब्जेक्ट जुड़े हैं, मुझे तो पहले सब्जेक्ट से मतलब है, पहला है नेशनल क्लब यानी सिंगुलर है, और बेटा जब सिंगुलर है तो verb भी क्या आएगी आपकी? सिंगुलर। नीड्स। क्या आ जाएगा मेरे भाई आपका? सीधा सीधा सा आएगा बेटा मेरे नीड्स। डन है बात। चलो और आगे बढ़ता हूं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। यानी कि आज की हमारी जो क्लास है जिसमें कि बेटा मैंने आपको verb की क्लियरिटी दी है, वो verb की क्लियरिटी वाली क्लास बेटा आज हो गई मेरी पूरी। ठीक है, अब जो कल की मेरी क्लास होगी उसमें बेटा verb के टॉप लेवल के क्वेश्चंस कराऊंगा, जिसमें कि मेरे प्यारे बच्चों आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने को मिले। ये बेसिक क्लास थी, अगली वाली होगी एडवांस लेवल की क्लास। तो अगली क्लास के लिए जो है आप सभी थोड़ा सा वेट कीजिएगा, कल तक वो क्लास मैं आप तक पहुंचा दूंगा। खैर फिर से एक बार रिपीट करता हूं बेटा, देखते हैं कितने बच्चे मेरी क्लास में रियल वॉरियर्स हैं जो वास्तव में चीज़ों को सीखना चाहते हैं, जिनके अंदर एक डेडिकेशन है, लगन है, जिनको अपने सपने से बहुत ज़्यादा प्यार है। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, चलो बढ़िया से सीखते रहो यारो। इस बार इस english को हंड्रेड परसेंट हम सीखेंगे। और आज से यानी कि जब से आपने english पढ़नी अब शुरू कर दिया मेरे साथ, तो ये ध्यान रखो कि english आपको परेशान नहीं करती। ठीक है, english का अब समय गया कि आप जब परेशान होते थे। ठीक है मेरे दोस्त, आपके साथ मैं हूँ, मेरा पूरा अड्डा परिवार है, तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। चलो अगर बेटा कोई कोर्स खरीद रहे हो, कुछ भी कर रहे हो अड्डा पे, तो मेरे दोस्त आपको कोड अप्लाई करना है वाई सेवन नाइन्टी फाइव। इस कोड का और थोड़ा सा भाई ध्यान रखना, कैसे अप्लाई करते हैं वो थोड़ा सा मैं आपको सिखाने का प्रयास करता हूं। जैसे कि दोस्तों देखो, मैं आपको सिखाने का प्रयास करता हूं, जैसे कि हम सीधा गूगल पे गए, आप जैसे अपने एप्लीकेशन के अंदर जाओगे, ठीक है, आप एप्लीकेशन के अंदर गए, आपने गूगल पे सपोज किया, मान के चलते हैं, क्या है भाई ये।
ठीक है, आपने सर्च किया अड्डा ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, आपका ये ऑनलाइन एप्लीकेशन खुल गया, ठीक है। ये सेम आपका बेटा ऐप में खुल जाएगा, ठीक है लाडलो। जैसे आपका ये ऐप के अंदर खुल जाएगा आप जाओगे इसमें, ठीक है, आपको ये अलग अलग तरह के बैचेस मिलने शुरू हो जाएंगे। आपने एसएससी को चुना, ठीक है, क्योंकि हमारा चैनल जो ssc adda है मेनली, आपने एसएससी के अंदर सपोज that बेटा SSC MTS को जो चुन लिया, ठीक है, आपने किसको चुना बेटा, SSC MTS को चुन लिया। एमटीएस को जैसे बेटा आपने चुना तो आपके सामने बैचेस कुछ खुल गया, जिसमें कि आपका SSC Mahapack हो गया, वरदान बैच हो गया, अभिनंदन बैच है, ये सारे के सारे बैचेस बेटा आपको मिल गए। परचम बैच भी है जो कि आपका SSC MTS के लिए हमने भी लॉन्च कर रखा है। अब बेटा ये हमारा परचम बैच है, इस पे आओ एक बारी के लिए। परचम बैच में जैसे बेटा आप गए ऊपर तो आपने इसको देखा कि भैया डिस्काउंट अभी इसमें लग रखा है सेवेंटी फाइव परसेंट, बिना डिस्काउंट के ये तुम्हारा था इक्कीस सौ सिक्सटी नाइन का। अब बेटा आपने इसको खरीदना है तो आप क्या काम करो कि जो बेटा यहाँ पे कूपन कोड लिख दो, कोड लिखते तुम्हें और सस्ता मिल जाएगा। कोड कैसे लिखोगे बेटा जी, जैसे कि मैंने अपना इसमें कोड डाल के देखा, ये तो आ ही नहीं रहा भाई, कीबोर्ड नहीं आ रहा हमारा, इसका क्या इलाज है भाई। चलो कोई दिक्कत नहीं, अभी हम दोबारा से लेकर आते हैं इसको। ये रहा हमारा, ये इसको बाई ग्राउंड पे कर दिया। फिर बेटा जो देखो ये वाली जो जगह है ना, ये वाली, ठीक है, एंटर कूपन कोड, इस कोड पे बेटा आप जो लिख देना वाई सेवन नाइन्टी फाइव। जैसे ही आप ये अप्लाई करोगे तुरंत आप इसको कंटिन्यू करते हैं, आपका पेमेंट बिल्कुल कम हो जाएगा, ठीक है जी। आप इस बैच में जुड़ सकते हैं जिसमें कि आपको पूरी टीम हमारी मिल जाएगी, प्रॉपर क्लासेस मिल जाएंगी, सारी टीम है जिसमें कि english मैं संभाल रहा हूँ, पूरा हमारा बैच है परचम बैच करके, ठीक है मेरे दोस्तों। तो आप इस बैच में जरूर जुड़े, बहुत अच्छी आपकी जो तैयारी हो जाएगी और आपको फिर दिक्कत ही नहीं आने वाली कभी भी। और आगे बढ़ता हूँ मेरे भाई, थोड़ा सा कुछ और भी बताने का प्रयास करते हैं। परचम बैच से बाहर आते हैं, ठीक है। परचम बैच के अलावा भी अगर आप देखते हैं, व्यू ऑल पे जाइए, ये देखो बेटा प्रहार बैच करके ये रहा मेरा वाला बैच जो मैं आपको बता रहा था, english स्पेशल बैच है जो कि कंप्लीट बैच है, सुबह आठ से नौ इसकी क्लासेस हैं, दो सौ सत्रह रुपये का ये दिखा रहा है डिस्काउंट के बाद। अगर आप इसको और सस्ता करना चाहते हो, इसको आप एक सौ नब्बे रुपये के आसपास लाना चाहते हो तो Y seven ninety five apply करो, तुरंत आपको बेटा ये बैचेस मिल जाएंगे, ठीक है। इसमें आपको सब कुछ मिलेगा, grammar, vocab, comprehension, practice session, सब कुछ। english स्पेशल का बैच है, ठीक है दोस्तों, जो कि मेनली हमने जो नाम से निकाला है वो SSC MTS के लिए और आपका SSC GD के लिए क्लास, मतलब जो मेरा बैच है आपके लिए प्लान किया गया है। बहुत बढ़िया बैच है बेटा जी, आप सभी इस चीज़ को महसूस करेंगे जब आप जुड़ जाएंगे तब, ठीक है दोस्त। चलो खैर आज की जो मेरी क्लास रहेगी बेटा जी वो इतनी रहेगी, मैं आप सभी से फिर मिलता हूँ अपने नेक्स्ट सेशन में, ठीक है, अपने वही verb के एडवांस लेवल के क्वेश्चंस के साथ। बढ़िया लगी हो मेरे दोस्त वीडियो तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर करना मेरे दोस्तों, आप सभी का सपोर्ट ही रहेगा जिससे कि मैं आगे काम कर पाऊंगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगी, ठीक है बेटा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।